हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे 28 मार्च के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs. अगर आपने अभी तक EXAMORIENTED को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज का देववाक्य है, अगर तुम सचमुच कुछ करना, करना चाहते हो तो तुम एक तरीका खोज निकालोगे। अगर, अगर आप उस, वो चीज़ को नहीं करना चाहते तो आप उसका एक बहाना ढूंढ लोगे। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आप कोई भी चीज़ कर रहे हो, अगर आपको वो अपने मन से दिल से करना है तो आप एक तरीका खोज लोगे उसे करने का। लेकिन अगर आपका मन है कि मुझे ये चीज़ नहीं करनी है तो आप उसका एक बहाना ढूंढ लोगे कि मुझे ये बोलना है, ये करना है कि इस बहाने की वजह से मुझे नहीं मिल पाया। हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित और आप देख रहे हैं EXAMORIENTED 3.0। चलिए शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने क्वेश्चन पूछा था कि फिक्की ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी में कितने प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया है, तो इसका राइट आंसर है 8% का। आज का सेशन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 18 मार्च को। हमारे प्राकृतिक संसाधनों का जिस तेजी से उपयोग किया जा रहा है उसके बारे में आम लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए वैश्विक पुरा-, पुनरावर्तन दिवस हर साल 18 मार्च को मनाया जाता है। ग्लोबल रिसाइकलिंग डे, यह दिन रिसाइकलिंग की अवधारणा और अभ्यास को भी बढ़ा देता है, को बढ़ावा देता है। कारण को बढ़ावा देने के लिए हर साल पर्यावरण, पर्यावरणविद और कार्यकर्ताओं द्वारा कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। 2021 में वैश्विक पर्यावरण दिवस का विषय है रिसाइकलिंग हीरोज। इसका उद्देश्य, इसका मुख्य उद्देश्य है कि उन लोगों, स्थानों और गतिविधियों को पहचानना है जो प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण में रिसाइकलिंग के महत्व को प्रदर्शित करते हैं। रिसाइकलिंग ने हर साल ने हर साल 700 मिलियन टन से अधिक कार्बन उत्सर्जन को कम करने में मदद की है। विशेष रूप से रिसाइकलिंग उद्योग में दुनिया भर में 1.6 मिलियन से अधिक लोग कार्यरत हैं। इस दशक में रिसाइकलिंग का वार्षिक योगदान बढ़कर 400 बिलियन डॉलर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2021 किसकी शक्ति में इजाफा करता है? तो ये करता है दिल्ली के उपराज्यपाल की शक्ति में। दिल्ली में सरकार का मतलब एलजी यानी उपराज्यपाल है। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के विरोध के बीच राजधानी में सरकार को परिवर्तित करने वाला विधेयक सोमवार को लोकसभा से पारित हो गया। विपक्ष ने इसे असंवैधानिक बताया। केंद्रीय गृह मंत्री राज, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा है कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2021 बहुत जरूरी हो गया था, क्योंकि दिल्ली सरकार के कार्यों को लेकर अनिश्चितता है। इस संबंध में कई मामले।
से पहले एलजी की राय लेना अनिवार्य है। उन्होंने कहा कि इसे राजनीतिक विधेयक मत कहिए, इसे केंद्र शासित प्रदेश के तौर पर दिल्ली से जुड़े कुछ मामलों की अस्पष्टता दूर करने के लिए लाया गया है। इससे कुछ संदेह दूर होंगे और प्रशासन की दक्षता बढ़ेगी। रेड्डी साहब ने कहा है कि 1991 में तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने इस संबंध में कानून बनाया था, जिसमें एलजी प्रशासक हैं और उन्हें हर बात की जानकारी होनी चाहिए। उन्होंने कहा, यह कानून हम नहीं, कांग्रेस सरकार लाई थी। हमने दिल्ली सरकार से न कोई शक्ति छीनी है और न ही एलजी को कोई अतिरिक्त शक्ति दी है। अब इनका कहना है, हो क्या रहा है, वो डिफरेंसेस बहुत हैं, पता नहीं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलेटिक्स चैंपियनशिप में नीरज चोपड़ा ने किसमें स्वर्ण पदक जीता है? तो वो जीता है भाला फेंक में। ये हैं नीरज चोपड़ा। भारतीय दिग्गज जेवेलियन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने चौबीसवें फेडरेशन कप नेशनल एथलेटिक्स में जीत दर्ज करते हुए एक नया मीट रिकॉर्ड भी बना डाला। नीरज ने कारनामा बुधवार को पटियाला के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स में किया। तो वहीं अविनाश साल्वे ने भी 300 मीटर स्टीपलेंच में अपना वर्चस्व बरकरार रखा और रिकॉर्ड टाइमिंग के साथ फेडरेशन कप अपने नाम किया। नीरज चोपड़ा और अविनाश साल्वे दोनों ने पहले ही टोक्यो ओलंपिक में अपना स्थान पक्का कर रखा है। 18 लोगों के बीच प्रतिस्पर्धा में नीरज चोपड़ा कहीं आगे थे। मौजूदा एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप नीरज चोपड़ा ने 87.80 मीटर की दूरी तय करते हुए स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया। उन्होंने 2018 में अपने ही 85.97 मीटर के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ डाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ए नाइट बिट बुद्ध नामक थ्री प्रस्तुति बामियान में आयोजित की गई, वहाँ वह कहाँ स्थित है? तो वो अफगानिस्तान में स्थित है। अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट हैं अशरफ गानी, कैपिटल है काबुल, करेंसी है अफगान अफगानी। तालिबान द्वारा नष्ट किए जाने के लगभग दो दशक बाद बामियान की बुद्ध मूर्तियों को हाल ही में ए नाइट बिट बुद्ध नामक एक कार्यक्रम में थ्री प्रस्तुति द्वारा पुनः जीवित किया गया। दो अलग अलग मुद्राओं में रोमन वस्त्र विन्यास वाली बामियान की बुद्ध मूर्तियों, जिन्हें बामियान के बुद्ध भी कहा जाता है, गुप्तकाल, ससानी और हेलेनिस्टिक कला कलात्मक शैलियों के संगम का अद्वितीय उदाहरण थी। ऐसा माना जाता है कि ये मूर्तियां पाँचवीं शताब्दी की हैं की थीं और बुद्ध की सबसे लंबी खड़ी प्रतिमा थी। बुद्ध की इन दो प्रतिमाओं को स्थानीय लोगों द्वारा सलसल और समामा कहा जाता था। ये मूर्तियां क्रम से 55 और 38 मीटर ऊंची थीं। इनका निर्माण पाँचवीं और छठवीं शताब्दी के मध्य कुषाणों द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्यारहवीं सी आई आई राष्ट्रीय मानव संसाधन उत्कृष्टता पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस में रोल मॉडल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है ntpc को। ntpc के चेयरमैन हैं गुरदीप सिंह, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसकी स्थापना 1975 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I S S F shooting world cup 2021 की शुरुआत कहाँ हुई है? तो ये हुई है दिल्ली में, अपने प्यारे भारत में। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल, गवर्नर हैं अनिल बैजल, सॉरी गवर्नर नहीं है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है यहाँ पर, और यहाँ की कैपिटल है new Delhi. International shooting sports federation shooting world cup 2021 की शुरुआत 18 मार्च 2021 को दिल्ली के doctor Karni Singh shooting range में हुई। सभी तीन विषयों शॉटगन, राइफल और पिस्टल में होने वाले सीजन के पहले विश्व कप में किसको समाप्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द मीडिया फाउंडेशन द्वारा चमेली देवी पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है नीतू सिंह को। ये हैं Neetu Singh. The media foundation ने वर्ष 2020 के लिए उत्कृष्ट महिला पत्रकार की श्रेणी में वरिष्ठ संवाददाता नीतू सिंह को चमेली देवी पुरस्कार से सम्मानित किया है। नीतू सिंह को यह पुरस्कार यौन हिंसा से संबंधित 2020 में प्रकाशित उनकी खबरों के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की महिला पहलवान रितिका फोगाट का निधन हुआ है? तो ये थी राजस्थान की, ये राजस्थान की रहने वाली थी। ये यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत, गवर्नर है कलराज मिश्र और कैपिटल है जयपुर। पहलवान रितिका फोगाट ने हरियाणा के चरखी दादरी जिले में कथित तौर पर आत्महत्या कर ली। पुलिस ने बृहस्पतिवार को यह जानकारी दी। यह वह पहलवान फोगाट बहनों की ममेरी बहन है और हाल ही में एक मुकाबला गवा बैठी थी। पुलिस ने बताया कि रितिका ने 15 मार्च को यह कदम उठा लिया। थाना प्रभारी दिलबाग सिंह वगैरह वगैरह में चीज़ें लिखी हुई हैं, जो भी आपको देखना हो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं 21 मार्च को। हर साल 21 मार्च को संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस मनाया जाता है। यह दिन डाउन सिंड्रोम के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। इस दिन को पहली बार संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2012 में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जी साथियान, सुतीर्था मुखर्जी, शरद कमल और मनिका बत्रा ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। यह खेल किस खेल से संबंधित है? तो ये है टेबल टेनिस से संबंधित। अनुभवी टेबल टेनिस खिलाड़ी अचिंता सरल शरद कमल, जी साथियान, सुतीर्था मुखर्जी और मनिका बत्रा ने इस साल तेईस जुलाई से शुरू होने वाले टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है।
साथियान ने दो जीत के साथ एशियाई ओलंपिक क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट में साउथ एशिया ग्रुप में टॉप पर पहुंचकर ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया। इस बीच कमल ने गुरुवार को पांच ग्रुपों के बीच सर्वोच्च रैंक दूसरे स्थान पर रहकर टोक्यो का टिकट कटाया। महिला एकल में सुतीर्था मुखर्जी ने देश की मनिका बत्रा को हराकर ओलंपिक का टिकट कटाया। हालांकि सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग होने के चलते बत्रा का भी टोक्यो में खेलना तय है। इस क्वेश्चन का जवाब आपको बताना है कमेंट में। अल्फा ग्लोबल नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष गठबंधन किसने बनाया है? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.